हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel online study with Bhanu में। तो दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे टॉप फोर्टी जनरल नॉलेज क्वेश्चन से, जो कि आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, थॉमस कप का संबंध किस खेल से है? तो इसमें ऑप्शन ए है हॉकी, ऑप्शन बी है बैडमिंटन, ऑप्शन सी है फुटबॉल और ऑप्शन डी है क्रिकेट। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी बैडमिंटन। तो दूसरे क्वेश्चन की ओर चलते हैं। दूसरा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी अंतर्राष्ट्रीय टेनिस खेल प्रतियोगिता घास के मैदान में खेली जाती है? Option A Wimbledon, option B US Open, option C French Open और ऑप्शन डी है ऑस्ट्रेलियाई ओपन। तो इसका आंसर होगा विम्बलडन। ठीक है, ऑप्शन ए इसका राइट होगा। तो अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, ईडन गार्डन संबंधित है, जो कोलकाता में ईडन गार्डन है वो किस खेल से संबंधित है? तो इसका आंसर होगा क्रिकेट, ऑप्शन बी, जो कि ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है आपके लिए, बहुत ही काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, तेलंगाना की राजधानी कहाँ है? ऑप्शन ए है करीमनगर, ऑप्शन बी है हैदराबाद, ऑप्शन सी है निजामाबाद, ऑप्शन डी है सिकंदराबाद। तो इसका आंसर होगा हैदराबाद। ठीक है, हैदराबाद। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन ए है एक सितंबर, ऑप्शन बी है दस नवंबर, ऑप्शन सी है दस दिसंबर, ऑप्शन डी है पंद्रह जुलाई। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी दस दिसंबर। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुई? ऑप्शन ए है 1949, ऑप्शन बी है 1947, ऑप्शन सी है 1927, ऑप्शन डी है 1935। तो इसका आंसर हो जाएगा 1935। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, गोवा की स्वीकृति राज्य भाषा है? A Marathi, B Gujarati, C Konkani, D पुर्तगाली। तो इसका आंसर हो जाएगा कोंकणी, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। तो अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, विश्व का प्रथम विश्वविद्यालय कौन सा है? ऑप्शन ए पेरिस विश्वविद्यालय, ऑप्शन बी तक्षशिला विश्वविद्यालय, ऑप्शन सी इलाहाबाद विश्वविद्यालय, ऑप्शन डी डेनमार्क। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तक्षशिला विश्वविद्यालय। यह क्वेश्चन आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
अगला क्वेश्चन है, भारत का प्रथम महिला विश्वविद्यालय कहाँ स्थापित था? तो क्वेश्चन दोबारा रिपीट करता हूँ, भारत का प्रथम महिला विश्वविद्यालय कहाँ स्थापित हुआ था? ऑप्शन ए है दिल्ली, ऑप्शन बी है मुंबई, ऑप्शन सी है बेंगलुरु, ऑप्शन डी है कोलकाता। तो इसका आंसर हो जाएगा option B Mumbai. Next question की ओर चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है आपके लिए। यह है माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली पहली महिला, सॉरी, माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? Option A Razia Sultan, option B Kalpana Chawla, option C Purva Malavath, option D Bachendri Pal. तो इसका आंसर हो जाएगा बछेंद्री पाल, ऑप्शन डी। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, सर्वोच्च न्यायालय में प्रथम महिला न्यायाधीश कौन थी? ऑप्शन ए है उमा भारती, ऑप्शन बी है सरोजिनी नायडू, ऑप्शन सी है M Fatima Beevi, option D है किरण बेदी। तो इसका आंसर हो जाएगा option C M Fatima Bibi. ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, विश्व की सबसे पुरानी संसद किस देश में है? ऑप्शन ए है भारत, ऑप्शन बी है फ्रांस, ऑप्शन सी है आइसलैंड और ऑप्शन डी है ब्रिटेन। तो इसका आंसर हो जाएगा ब्रिटेन। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, जापान की मुद्रा है? Option A rouble, option B dinar, option C lira, option D yen. तो इसका आंसर हो जाएगा येन, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, भारत रत्न प्राप्तकर्ता कौन थे? जो पहला भारत रत्न मिला वह किससे मिला? तो ऑप्शन ए है C V Raman, option B है गोविंद वल्लभ पंत, ऑप्शन सी है महात्मा गांधी और ऑप्शन डी है जवाहरलाल नेहरू। तो इसका आंसर हो जाएगा option A C V Raman को भारत रत्न मिला। ठीक है, तो भारत रत्न सबसे पहले जो मिला वो सी वी रमन को मिला। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, विश्व में कौन सी भाषा अधिकतम लोगों द्वारा बोली जाती है? ऑप्शन ए है स्पेनिश, ऑप्शन बी है हिंदी, ऑप्शन सी है चीनी, ऑप्शन डी है उर्दू। तो इसका आंसर हो जाएगा चीनी। ठीक है, जो कि विश्व में सबसे अधिक लोगों द्वारा बोली जाती है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन ए है छः जून, ऑप्शन बी है पाँच जून, ऑप्शन सी है चार जून और ऑप्शन डी है आठ जून। तो इसका आंसर हो जाएगा पाँच जून विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
तो अगला क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, सबसे अधिक पारसी कहाँ रहते हैं? Option A Bharat, option A Bharat, option B Iraq, option C Iran, option D Saudi Arab. तो इसका आंसर होगा इराक, ठीक है, इराक जो कि सबसे अधिक पारसी रहते हैं। सबसे अधिक पारसी कहाँ रहते हैं? इराक में रहते हैं, ठीक है। तो इराक, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इराक। तो इराक की राजधानी आती है, तो इराक की राजधानी कहाँ है? बगदाद, ठीक है, इराक की राजधानी कहाँ है? बगदाद, ठीक। तो अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, सागा दावा किस धर्म का पर्व है? तो क्वेश्चन है, सागा दावा किस धर्म का पर्व है? ऑप्शन ए है बौद्ध धर्म, option B Islam, option C Jain और ऑप्शन डी हिंदू, ठीक। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए बौद्ध धर्म। तो अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, नोबेल पुरस्कार प्राप्तकर्ता जो है भारत प्रथम भारतीय कौन है? तो नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय कौन है? तो ऑप्शन ए है Rabindranath Tagore, option B Swami Vivekananda, option C C V Raman और ऑप्शन डी अमर्त्य सेन, ठीक। तो इसका आंसर हो जाएगा रविन्द्रनाथ टैगोर। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, डिस्कवरी ऑफ इंडिया नामक पुस्तक किसने लिखी? Option A Lal Bahadur Shastri, option B Mahatma Gandhi, option C Jawaharlal Nehru, option D Subhash Chandra Bose. तो इसका सही आंसर हो जाएगा Jawaharlal Nehru, Jawaharlal Nehru, option C is right. अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ यूएनओ की सुरक्षा परिषद में कितने स्थायी सदस्य हैं? ऑप्शन ए आठ, ऑप्शन बी नौ, ऑप्शन सी पाँच, ऑप्शन डी चार। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी पाँच सदस्य हैं, ठीक। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, शिक्षा शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? ए पाँच जून, बी पाँच सितंबर, सी पाँच अगस्त, डी पाँच जनवरी। तो ऑप्शन बी इज राइट, पाँच सितंबर। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय रक्षा अकादमी कहाँ स्थित है? Option A Dehradun, option B Meerut, option C Shimla और ऑप्शन डी इलाहाबाद। तो उसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए देहरादून, ठीक है, जो कि उत्तराखंड की राजधानी है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, कौन सा देश नाथुला दर्रा के पार है? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाला है आपके परीक्षा के लिए। तो कौन सा देश नाथुला दर्रा के पार है? तो इसका ऑप्शन ए है पाकिस्तान, ऑप्शन बी चीन, ऑप्शन सी नेपाल और ऑप्शन डी है भूटान। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी चीन, ठीक है, चीन। चीन की राजधानी कहाँ है? चीन की राजधानी बीजिंग, ठीक। और अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
कोयला बाँध कहाँ स्थित है? Option A Madhya Pradesh, option B Maharashtra, option C Uttar Pradesh और ऑप्शन डी दिल्ली। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी महाराष्ट्र, ठीक है, महाराष्ट्र में है। तो महाराष्ट्र की राजधानी कहाँ है? मुंबई, ठीक, मुंबई। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, हॉकी खेल में प्रत्येक टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? ऑप्शन ए सात, ऑप्शन बी पंद्रह, ऑप्शन सी ग्यारह, ऑप्शन डी नौ। तो इसका आंसर ऑप्शन सी ग्यारह हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, दोहरा शतक बनाने वाली प्रथम भारतीय महिला क्रिकेटर कौन थी? A Mithali Raj, B Anjum Chopra, C Amrita Sharma, D Poonam Yadav. तो इसका आंसर हो जाएगा ए मिताली राज। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, प्रथम महिला लोकसभा अध्यक्ष कौन है? A Meira Kumar, B Bimla Devi, C Sucheta Kripalani, D Ram Rajkumar sorry Rajkumar Amrit Kaur. तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मीरा कुमार। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, शांत घाटी स्थित है। तो शांत घाटी कहाँ स्थित है? ऑप्शन ए तमिलनाडु में, ऑप्शन बी केरल में, option C Himachal Pradesh, option D Arunachal Pradesh. तो इसका आंसर हो जाएगा केरल में, ठीक है, केरल में शांत घाटी स्थित है। और केरल की राजधानी कहाँ है? तिरुवनंतपुरम, ठीक। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत का एकमात्र स्थान जहाँ टिन पाया जाता है। Option A Rewa, option B Surat, option C Ahmedabad, option D Hazaribagh. तो इसका आंसर ऑप्शन डी हजारीबाग। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो इतने ही क्वेश्चन है दोस्तों। अगर आपको ये सेशन पसंद आया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो अगली वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें जो कि हमारी अगली वीडियो आप तक पहुंच सके। तो थैंक यू, धन्यवाद।